शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले अब वाडी नगर परिशत तक पहुँच गया है कोरोना वाडी में नौफ फीर लोग निकले कोरोना पॉजिटिव वहिलावा में दूसरा पॉजिटिव वाडी नगर परिशत के अगनी शवन करमचारी भी निकला कोरोना पॉजिटिव मरेंस वाडी में कोरोना पॉजिटिव की संख्या दिन बदिन बढ़ रही है। सोमवार को धंबकिरतिनगर में एक तीस वर्ष एसार पी कर्मी युवक की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। परिवार के नौ लोगों को कॉरिंटाइन किया गया था जिसमें से शनिवार को नौ लोग पॉजिटिव आने से वाडी में खलबली मची है। वही लावा के महादेव नगर के एसार पी सिपाई पॉजिटिव आया था अब उसकी तीस वर्ष ए बहन भी पॉजिटिव आने से अब लावा में पॉजिटिव की संख्या दो ही है। वही वाडी में कोरोना संख्या 14 हुई। प्राब जानकारी के अनुसार नगर परिशद अगनी शमन में कार्य रदिक 32 वर्ष यूवक का शुक्रवार को रात में रिपोर्ट पॉजिटिव आने से अब कोरोना नगर परिशद तक पहुचने से नगर परिशद कार्याले में भी डर का माहौल बना ह नगर परिशद शुरू होने से संक्रमन का खत्रा बढ़ रहा है। फायर कर्मचारी सताई जून से नाइट ड्यूटी पर था। जो जो कर्मचारी नाइट पर थे वैसे छे कर्मचारियों के साथ अन्यनों लोगों को कॉरेंटाइन किया गया है। जून माह में मुख्याद नगर में SRP का सिपाई भी पॉजिटिव आया। दौला मेटी में महिला पुलीस धमकिर्थिनगर में वह महादेव नगर में यूवक्त एक दूजे से मिलना जुलना था। वही फायर वाडी नगर परिशद कर्मचारी भी उनके संपक में होने से कुर्णा की चपेट में आ दो बहन वह उनके दो बच्चे पॉजिटिव आये उन्हें एम्स में भरती किया गया। कॉंटेक्ट ट्रेसिंग टीम बनाई गई है। इंसिडेंट कमांड टैसलदार ग्रामी ने वाडी में कॉंटेक्ट ट्रेसिंग टीम बनाई। यह टेम संपक में आने वाले लोगों क को पता लगाने का काम करेगी। वाडी में कॉरोना संक्रमन बढ़ने से. नगरपरिशात की चिंता बढ़ गई है। कॉरोना पॉजिटिव निकले, गली को सील कर दिया गया है, सैनिटाइज भी किया गया है। पॉजिटिव की संक्या बढ़ने के बाद भी वाडी के मार्क में भीर दिखाए देती है इन 20 ये नियूस के लिए वारी से सुनिल शटि के साथ अभिशेख पांसिक की रिपोर्ट